क्या इन दिनों में आपके पास भी कोई ऐसा मैसेज डिलीवर हुआ है जिसमें सरकार की तरफ से फ्री में laptop बांटने की स्कीम के बारे में बताया गया है? तो अलर्ट हो जाइए क्योंकि एक बहुत बड़ा स्कैम है। इंटरनेट पर इन दिनों यूजर्स ने एक ऐसे मैसेज के बारे में अलर्ट किया है जिसमें ये बताया जा रहा है कि सरकार स्टूडेंट्स को फ्री में laptop बांट रही है, लेकिन ये बिल्कुल फेक स्कीम है क्योंकि PIB Fact Check की रिपोर्ट के मुताबिक इस तरह की जो स्कीम्स हैं उसके लिए हमेशा Government की ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू ही अलर्ट जारी किया जाता है। तो ऐसे में अगर आपके पास व्हाट्सएप या मैसेज पर कोई भी ऐसा अलर्ट आया है तो उसको ओपन करने से पहले हमेशा रीचेक कर लें, क्योंकि ज़्यादातर जो ये स्कीम्स होती हैं ये फेक होती हैं और हाल ही में जो चेक किया गया है तो Government ने ऐसी कोई स्कीम जारी नहीं की है। तो अगर आप भी ऐसे किसी स्कैम में फंस गए हैं या फिर आपके पास भी कोई ऐसा मैसेज डिलीवर हुआ है तो उससे खुद को प्रोटेक्ट रखना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपके जानने वाले, आपके फ्रेंड्स के साथ भी इस तरह का कोई स्कैम हुआ है तो आप उन यूज़र्स को इसके बारे में अलर्ट कर सकते हैं। साथ ही इसी तरह के स्कैम से बचने के लिए कुछ ऐसे सिंपल स्टेप्स हैं जिनको आप फॉलो कर सकते हैं। सो, जो सबसे पहला स्टेप है वो यही है कि इन तरह के जो फेक मैसेजेस हैं इनको सबसे पहले जाके रिपोर्ट करें, साथ ही में इन पे क्लिक करने से बचें या कोई भी आपकी पर्सनल डिटेल्स या ओटीपी शेयर करने के लिए बोलता है तो उसको इग्नोर करें और उसको ब्लॉक कर दें। सो, ऐसे में क्या होता है, इस तरह की जो स्कीम्स होती हैं इनके पीछे हैकर्स और स्कैमर्स का हाथ होता है जो आपके पर्सनल डेटा का मिसयूज़ करके आपको ब्लैकमेल कर सकते हैं, साथ ही आपके बैंक अकाउंट को भी खाली कर सकते हैं। तो अगर आपके पास कोई ओटीपी आया है तो उसको शेयर करने से बचें। इसके साथ जो दूसरा स्टेप है, अगर आपको लगता है कि Government ने ऐसी कोई स्कीम जारी की है या आप कोई Government की दूसरी स्कीम के बारे में चेक करना चाहते हैं तो हमेशा पहले Government की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके इन स्कीम्स की सारी डिटेल्स को चेक करें, उन्हें वेरीफाई करें कि उनमें क्या-क्या चीज़ें मेंशन की गई हैं। तो ऐसे में उन व्हाट्सएप या फिर मैसेजेस पर डिपेंडेंट ना रहें जो ये दावा करते हैं कि सरकार की तरफ से इस तरीके के कोई ऑफर्स दिए जा रहे हैं। अब जो सिंपल स्टेप है वो ये है कि ऐसे कोई भी मैसेजेस आते हैं तो आपको उन्हें ध्यान से एक बार चेक करना है, क्योंकि इनमें आमतौर पे हमेशा कोई स्पेलिंग मिस्टेक होगा या जो डिटेल्स हैं उनमें भी डिफ़ॉल्ट होता है। तो इस तरीके से भी आप पता लगा सकते हैं कि मैसेजेस फेक हैं, ये स्पैम है, और साथ ही आप ऐसे में हैकिंग का शिकार होने से भी बच सकते हैं। आज के टाइम में इन तरीके के फ्रॉड और स्कैम से बचना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बहुत कॉमन हो गए हैं और इसके साथ ही बहुत सारे ऐसे यूज़र्स हैं जिनका पर्सनल डेटा हैक होता है और उसका मिसयूज़ किया जाता है। आपके फैमिली और फ्रेंड्स में भी ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो इसी तरह के स्कैम्स में फंस जाते हैं और इसके बाद जो उसके कॉन्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं जिनको हम बियर नहीं कर पाते हैं। तो इससे पहले उन सबको अलर्ट करें, साथ में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें, इसको लाइक करें, हमें कमेंट सेक्शन में बताएं अगर आप इसी तरीके का कोई स्कैम एक्सपीरियंस कर रहे हैं और हमारे इस चैनल NBT Tech-ED को भी सब्सक्राइब करें।